टीवी 24 में आपका स्वाज़त है मैं हूँ आपके साथ अंक्यताबच 21 सदी में हम जी रहे हैं जी हाँ इस सदी में महिलाएं ट्रेन चला रही हैं प्लेन उड़ा रही हैं हर वो काम कर रही हैं जिस काम पर एक समय तक महिलाओं के लिए पाबंदी थी पर आपको पता है एक चौकाने वाली बात हम आज आपको बताएंगे जी हाँ भारत का एक राज्य ऐसा भी है जहां पर आज तक एक भी महिलाविदायक नहीं चुनी गई इस राज्य में महिलाओं की संख्या पुरुष्य के मुकाबले काफी अच्छी है महिला मत दाताएं भी काफी अच्छी संख्या में वोट डालने जाती हैं पर क्या है इसकी पीछे की पूरी वजह कि आज तक एक भी महिलाविदायक इस राज्य में चुनाओं न जीत सकी आई आपको दिखाते हैं और ये भी बताते हैं कि क्या 2023 में कुछ बदलाव आएंगे या नहीं जस राज्य की हम बात कर रहे हैं वो भारक का अभिन अंग नागा लैंड है इस राज्य को 1963 में पूर्ण राज्य का दर्जा मिल गया था तब से इस पूर्वत्तर राज्य में 13 चुनाव हो चुके हैं लेकिन हैरानी की बात है कि विधान सभा के लिए कभी कोई महिला विधायक नर्वाचित नहीं हुई यह तब है जब देश में इंदिरागाधी, जैललिता, मायावती समेथ कई महिलाओं ने शक्तिशाली पदों को समाला है नागा लैंड में अच्छे सामाजिक पैरामीटर होने के बावजूद ऐसी स्थितियां क्यों है इसे समझना बेहत मुश्किल है नागा लैंड की महिला साक्षरता दर 76.1 प्रतिशत है जो राष्ट्री और सत्प्रतिशत से काफी बहतर है इसी के साथ राज में कई महिला अधिकार संगठोनों का भी अच्छा खासा प्रभाव है नागा लैंड में अभी तक केवल 20 महिलाओं ने विधानसभा चुनाव लड़ा है 2018 में चुनाव में 5 महिलाओं ने चुनाव लड़ा था यह संख्या अब तक की सबसे अधिक थी इन उम्मिदवारों में 3 को वोटों का छटा हिस्सा भी नहीं मिला आपको जानकर हरानी होगी कि राज में अब तक जिन 20 महिलाओं ने चुनाव लड़ा है उन में से 13 का भी यही हाल हुआ हाल इतना बुरा है कि महिलाओं को आरक्षर के साथ फैसले लेने पर भी नागा लैंड में विरोध किया गया नागा लैंड में 27 फर्वरी को विधान सभा चुनाव होने है इस बार वहां की नैशनलिस्ट देमोक्रेटिव प्रोग्रेसिफ पार्टी एंडी पीपी ने 60 सदसी विधान सभा के चुनाव के लिए अपने घोश्रा पत्र में लैंगिक समानता का वादा किया है 2023 विधान सभा चुनाव में चार महिलाओं ने नामांकन दाखिल किया है सबी की निगाहें दो माज पठिकी है अब यह देखना दल्चस्प होगा कि नागा लैंड की राजनीती में कितनी महिलाओं का चेहरा सामने आएगा तो आपने इस रिपोर्ट के मादिन से जाना कि क्या इस राजनी महिलाओं को लेकर बदलाओं की बयार चलेगी या नहीं अगर आपको रिपोर्ट पसंद आई तो इसको लाइक करें शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले